हेलो प्यारे बच्चों, कैसे हैं आप सभी? I hope आप सभी बहुत अच्छे होंगे। चलिए इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे Class 7th की worksheet number 35, जो कि 30th of November 2021 की वर्कशीट है और आज का सब्जेक्ट है बच्चों Science. और आज जो हम टॉपिक पढ़ने वाले हैं वो है Reflection of Light. तो चलिए इस वर्कशीट को स्टार्ट करते हैं। Aman, a very curious student of class 7th, have studied that light travels on straight line path. देखो अमन, अ, को ये पता है कि लाइन में ही हमेशा Light ट्रैवल करती है, एक स्ट्रेट लाइन में हमेशा Light ट्रैवल करती है। पर उसके माइंड में क्वेश्चन आता है कि अगर Light मान लो इस तरीके से पास कर रही है और इसके पाथ में हम मिरर रख देते हैं या कोई पॉलिश्ड सरफेस या स्मूथ सरफेस रख देते हैं, तब क्या होगा। तो यहाँ पे हमें समझना है कि सबसे पहले a smooth surface is either a highly polished surface और अ मिरर। ठीक है, तो स्मूथ सरफेस से मतलब है यहाँ पे पॉलिश्ड सरफेस या फिर मिरर। अब अमन ने ये क्वेश्चन अपने टीचर से पूछा कि अगर Light ट्रैवल कर रही है और उसके रास्ते में हम एक स्मूथ सरफेस रख देते हैं तो क्या होगा। तो अमन की टीचर ने एक एक्सपेरिमेंट किया और इसके थ्रू इन्हें समझाने की कोशिश करी है। इस एक्सपेरिमेंट में हमें क्या करना है, एक सोर्स ऑफ Light यानी कि टॉर्च लेना है और इसको ब्लैक कलर के पेपर से कवर कर देना है टॉर्च को। बस दो तीन इसमें कट्स लगाने हैं जिससे Light निकल सके और इस तरीके से Light हमें निकलती हुई यहाँ पे नज़र आएगी। और इसके सामने रास्ते में हम मिरर रखेंगे या कोई भी पॉलिश्ड सरफेस रख देंगे और फिर हम देखते हैं कि जैसे ही ये Light इस सरफेस से टकराएगी, टकराने के बाद हम देख पा रहे हैं कि नीचे कुछ इस तरीके से Light हमें आती हुई नज़र आ रही है। ठीक है, तो इस पूरे एक्सपेरिमेंट से हमें क्या पता चल रहा है, कंक्लूजन क्या निकल रहा है कि a mirror changes the direction of light that falls on it. यानी मिरर पे कोई भी Light अगर जाकर टकराती है तो मिरर उस Light की डायरेक्शन को चेंज कर देता है। This change of direction by a mirror is called reflection of light. तो इस तरीके से मिरर के द्वारा जब Light की डायरेक्शन चेंज कर दी जाती है, उसका पाथ चेंज कर दिया जाता है, तो इसी को हम कहते हैं reflection of light. In the above activity we are able to see the reflected light from the mirror. और इसमें हम देख ही रहे हैं कि रिफ्लेक्टेड Light कहाँ पे है, ये वाली जो Light हमें नज़र आ रही है ये है रिफ्लेक्टेड Light. ठीक है, the direction of reflected light gets changed with the change in the direction of incident light. अब ये जो रिफ्लेक्टेड Light है इसकी डायरेक्शन चेंज होती जाएगी अगर हम ये जो सोर्स है जहाँ से Light आ रहा है इसको चेंज करेंगे। यानी अगर फिलहाल Light यहाँ से आ रही है तो जो रिफ्लेक्शन की डायरेक्शन है वो ये है, अगर Light यहाँ से आ रही होती तो उस केस में रिफ्लेक्शन की जो डायरेक्शन है वो कुछ इधर होती। ठीक है, यानी कि जो ये एंगल है जिससे Light इस सरफेस से टकराती है वो डिटरमाइन करता है कि Light जो है किस डायरेक्शन में वापस जाएगी। ठीक है, अब कुछ क्वेश्चंस हैं, इनके हम आंसर लिख लेते हैं। क्वेश्चन नंबर वन है, what do you mean by the reflection of light, यानी Reflection of Light की हमें डेफिनेशन बतानी है। तो यहाँ से लेकर यहाँ तक ये आ जाएगा क्वेश्चन नंबर वन का आंसर। ठीक है, क्वेश्चन नंबर टू है, write two more examples of smooth surface, यानी स्मूथ सरफेस के हमें एग्जाम्पल मिरर के अलावा कुछ और लिखने हैं। चलिए इनके आंसर लिखते हैं। तो बच्चों आप इसके एग्जाम्पल्स ले सकते हैं। न्यू स्टील प्लेट, यानी स्टील की वो प्लेट जो बिल्कुल अभी नई है वो काफ़ी ज़्यादा स्मूथ होती है। एंड सेकंड मार्बल, आप इसका एग्जाम्पल ले सकते हैं। क्वेश्चन नंबर थ्री है, what is an image, image क्या होती है, इसको हमें डिफाइन करना है। चलिए इसका आंसर लिख लेते हैं। तो इस क्वेश्चन का आप आंसर लिखेंगे, when the light rays coming from an object appear to meet at a point after reflection or refraction, the point may be defined as an image. तो ये हो जाएगा हमारे क्वेश्चन नंबर थ्री का आंसर। एंड ये थी आज की हमारी Science की वर्कशीट। एंड आई होप आप सभी को ये वर्कशीट बहुत अच्छे से समझ में आई होगी। एंड अगर आपको ये वीडियो पसंद आई है तो उसको ज़रूर लाइक करें, अपने फ्रेंड्स के साथ भी शेयर करें और इस चैनल को सब्सक्राइब करें। Thank you.